UP TGT, PGT तथा LT GRADE की तैयारी कर रहे सभी दोस्तों को pankajkumarojha का नमस्कार। दोस्तों एक बार फिर से आपके सामने आ गया हूँ लेकर आज की जो मॉक टेस्ट है बहुत स्पेशल होने जा रही है, वो LITERARY TERMS, FORMS और MOVEMENT पर है। और दोस्तों जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया है, ये चीज़ों का आप ध्यान रखिएगा कि किसी एक बुक से, किसी भी एक बुक से LITERARY TERMS, FORMS और MOVEMENT नहीं आने वाले। नीरज फोन साइलेंट कर देना, मेरा वाला। ये किसी एक बुक से, चाहे वो एम एच अब्राहम हो चाहे क्रिस बैल्डलिक हो, एक बुक से नहीं पूछा जाता। जो पेपर सेटर होता है कभी भी एक बुक से LITERARY TERM नहीं पूछेगा कि सिर्फ वो एम एच अब्राहम से पूछ लिया या सिर्फ उसने क्रिस बैल्डलिक से पूछ लिया। इसलिए हमने जो Routledge dictionary of LITERARY TERMS है वो भी, अ, रेफर किया है नोट्स बनाने में। उसके अलावा बी प्रसाद की जो बुक है इंडियन राइटर्स खराब नहीं होते, बी प्रसाद की LITERARY TERMS की बुक बहुत अच्छी है, उसको देखा। रघुकुल तिलक को देखा, रघुकुल तिलक जी की बुक बहुत अच्छी है, ओके। और उसके अलावा जो क्रिस, अ, बैल्डिक की बुक है ऑक्सफोर्ड LITERARY TERMS, वो बहुत वंडरफुल बुक है, उससे नोट्स बनाए। कई जगहों से नोट्स बना के ये मॉक ड्रिल आपको आज से करवाई जाएगी। किसी एक बुक के बिल्कुल हेरफेर में ना पड़े, किसी एक बुक से आपका सिलेक्शन नहीं होना है, ओके। और इसलिए ही मैं कहता हूँ कि ना तो आपको अब एम एच अब्राहम की जरूरत है, ना क्रिस बैल्डिक की जरूरत है। आपको जरूरत है एक ऐसे टीचर की जो आपको LITERARY TERMS, FORMS, MOVEMENT कम समय में आपका सही से कंप्लीट करवा दे और वहाँ से क्वेश्चन आ जाए, ओके। तो आपको 10 LITERARY TERM, FORMS and MOVEMENT की बुक खरीदने से बेहतर है कि हमने उसका एक नोट्स तैयार कर दिया है 10 किताबों को लेके, चाहे वो राउटलेज हो, क्रिस बैल्डलिक हो, कडन हो, ओके, एम एच अब्राहम हो, सबको मिला के, बी प्रसाद हो, रघुकुल तिलक, सबको मिला के हमने एक नोट्स तैयार किया है, अपना नोट्स जो कि टॉपर्स नोट्स है, जाहिर सी बात है, उससे हम आपको करवाएँगे ये क्वेश्चन, और क्वेश्चन के बाद जैसे कि हमारी परंपरा है टॉपिक टू बुक हम उसको व्याख्या करेंगे, okay. Okay Archana Yadav ji, good evening. Yasmin Jahan, अभिन-, अ, अभिवंदना तिवारी, पुष्पांजलि ओझा, सुनील कुमार, अनामी गुप्ता, गौतम रमेश बाबू, रोहित कुमार राजभर, ज्योति तिवारी, रितु त्रिपाठी, लक्ष्मी मोदनवाल, नेहा चतुर्वेदी, चंद्रलता राय, अनन्या सिंह, स्वाति शुक्ला, दीपक कुमार शर्मा, आरती देवी, शालू चौधरी, रीना पारितोष, अभय, मालती बिंद, प्रीति अवस्थी, नवीन कुमार, अंजलि वाजपेयी, सानिया असलम, नवी, अ, और शिल्पी सिंह, वंदना सोनी और जितने भी लोग, ढेर सारे लोग जुड़ गए हैं। और ओके, तो ये ध्यान रखिए, LITERARY TERMS, FORMS AND MOVEMENT एक ऐसा टॉपिक है जो किसी एक पर्टिकुलर बुक से नहीं पूछा जाता। आप ध्यान लीजिए, वो एम एच अब्राहम से भी पूछा जा सकता है, क्रिस बेल्डिक से भी पूछा जा सकता है, कडन से भी, कडन की बुक है उससे पूछा जा सकता है, बी प्रसाद की बुक है उससे पूछा जा सकता है, रॉटलेज का बहुत अच्छा LITERARY TERM आता है, इंडियन बहुत कई बार तो इंडियन जो राइटर्स हैं LITERARY TERMS AND FORMS MOVEMENT के, उनसे भी प्रेफर किया जाता है। तो आप बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, आपको किसी के कहने पे नहीं आना है। जो मैं बता रहा हूं LITERARY TERMS, FORMS AND MOVEMENT में आज से उसको बिल्कुल कंठस्थ करना है। ओके, चाहे वो फ्री वाले हों या पेड वाले हों, ध्यान दीजिए। ओके, ऑफ कोर्स पेड वालों को कुछ एक्स्ट्रा मटेरियल, कुछ क्या बहुत हद तक एक्स्ट्रा मटेरियल दिया जाएगा, लेकिन आप ध्यान में रखिए LITERARY TERMS, okay, FORMS AND MOVEMENT का जो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके गौरव सिंह जी खुश रहिए। ओके महजबीन फातिमा जी, आप सर्वत्र, यू आर यूबिक्यूटस, यूबिक्यूटस मालूम है आपको, ओमनी प्रेजेंट हैं आप महजबीन फातिमा जी। तो आज आते हैं मॉक ड्रिल 27 पर। ओके, मॉक ड्रिल 27, उसके पहले एक क्वेश्चन था मेरे से, मैं बताने में गड़बड़ी हो गई थी या कुछ, अ, उसको पहले देख लेते हैं। मॉक ड्रिल 10 का ये क्वेश्चन है, उसको पहले देख लीजिए।
क्वेश्चन नंबर टेन है मॉडल ट्वेंटी सेवन।
मॉक ड्रिल 27 का क्वेश्चन नंबर 10 है, इसको देख लीजिए। The literary art of diminishing a subject by making it ridiculous and evoking towards it the attitude of amusement and scorn is called. तो ये सटायर होगा, मैंने आपको पैरोडी बताया था। ओके, बहुत सारे लोगों ने उस दिन सही उत्तर दिया था। तो ये सटायर होगा, ध्यान में रखिए कि वो लिटरेरी आर्ट, वो साहित्य की कला जो किसी भी सब्जेक्ट को डिमिनिश करती है। मान लीजिए आपने बहुत बड़ा काम किया, आपके काम को बहुत छोटा करके दिखाया जा रहा है, ओके, और जब डिमिनिश कर दिया गया तो वो रिडिकुलस भी आ गया। एक एग्जाम्पल मैं बताता हूं, मेरे यहाँ के एक लोग थे, उन्होंने आईएएस में दूसरी रैंक लाई। तो एक चाय वाले से मैं बात कर रहा था, तो वो चाय वाला बोला, चाय वाले से मैंने कहा कि नहीं हमारे बगल में एक लोग हैं, उन्होंने आईएएस में दूसरी रैंक लाई, तो वो बोला सेकेंड डिवीजन पास हुए। तो ये हो गया, क्या हो गया, सटायर। किसी चीज को बहुत ज्यादा डिमिनिश कर दिया जाता है ताकि वो रिडिकुलस बन जाए और उसके प्रति अम्यूजमेंट और स्कॉर्न का भाव आए। ओके, तो ये सटायर होता है। सब लाइक करेंगे बिल्कुल। शिवांगी जी, आते हैं मॉक ड्रिल 29 के, अ, 29 के क्वेश्चन नंबर 1 पर। आज डेट भी 29 है, आपकी मॉक ड्रिल भी 29 है।
यहां पर देखिए, in this figure a statement is so extreme that it implies that it is impossible. इतना एक्सट्रीम स्टेटमेंट होता है कि ऐसा लगता है कि ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता, असंभव है। जैसे I will love you dear, I will love you till China and Africa meet, कि मैं तुम्हें इतना प्यार करूंगा, तब तक प्यार करूंगा जब तक अफ्रीका और चाइना आपस में मिल नहीं जाते। क्या संभव है अफ्रीका और चाइना का आपस में मिलना? इस तरह की एक्सट्रीम एग्जैजरेशन की जाती है। Is the example of which figure of speech. अगर जहां पर एक्सट्रीम में कम, अ, अ, बहुत एक्सट्रीम पे जहां पर एग्जैजरेट किया जाए, वहां पर कौन सी फिगर ऑफ स्पीच होती है? क्वेश्चन नंबर वन का आपको जवाब देना है। अडाइनेशन, अड, अ, नहीं है, अ, अडाइनेटन, कायास्मस, एंटीमेटाबोल, प्रोलेप्सिस। बताएं कौ-, ये कौन सा फिगर ऑफ स्पीच है जहां पर बहुत ही ऐसी बात कही जाती है जो बहुत ही एक्सट्रीम हो। स्टेटमेंट इतना एक्सट्रीम होता है कि वो रियलिटी में पॉसिबल नहीं होता। जैसे I will love you dear, I will love you till China and Africa meet, जब तक चाइना और अफ्रीका आपस में मिल नहीं जाते। किसका उदाहरण है बताएं, जवाब दें। अडाइनेटन का या कायास्मस का, एंटीमेटाबोल का, प्रोलेप्सिस का? क्वेश्चन का जवाब दें। ओके, ब्रजेश उपाध्याय जी ने कहा है वन का ए होगा हंड्रेड परसेंट। ओके, सुनील कुमार जी ने भी ए बोला है, उसके पहले अनामिका द्विवेदी जी ने भी ए बोला है। ओके, जिन लोगों ने भी ए बोला है बिल्कुल सही है, यहां पर अडाइनेटॉन हो जाएगा। ओके, आपका आंसर। ओके, ये एग्जैजरेशन का ही एक प्रकार होता है, हाइपरबली का ही एक प्रकार होता है, लेकिन बहुत एक्सट्रीम रूप होता है, जहां पर ऐसी कल्पनाएं की जाती हैं जो कि वास्तव में संभव ही नहीं है। आइए इसको देख लेते हैं। Adynaton is a, uh, is from the Greek word adunation. कहां से इसकी उत्पत्ति हुई है? अडुनेशन, ग्रीक वर्ड अडुनेशन से उत्पत्ति हुई है, which means impractical, जिसका अर्थ होता है अव्यवहारिक और इम्पॉसिबल, असंभव। It is a rhetorical device that is a form of hyperbole. ये हाइपरबली का ही अडाइनेटॉन एक प्रकार है, in which exaggeration is taken to a great extreme where it seems impossible. इतना ज्यादा एग्जैजरेट कर दिया जाता है, इतना ज्यादा बढ़ा चढ़ा दिया जाता है कि वो इम्पॉसिबल लगता है। In other words, when hyperbole is magnified to such extent that it is completely अनफीजिबल। जब हाइपरबोली को इतना ज्यादा मैग्नीफाई कर दिया जाता है कि बिल्कुल वो इम्पॉसिबल लगने लगे, तो क्या कहा जाता है? एडाइनेटॉन कहा जाता है। Ideas in the use of adynaton are exaggerated in order to emphasize something. किसी चीज को जोर देने के लिए, किसी भी मुद्दे को जोर देने के लिए ये यूज किया जाता है। Adynaton is a kind of hyperbole, though it is an extreme form. तो पूछा जा सकता है आपसे, हमारे एक प्रश्न में 10 प्रश्न होते हैं, ध्यान में रखिएगा आप। अगर पूछा जाए कि हाइपरबोली का एक्सट्रीम फॉर्म क्या है तो अडाइनेटॉन आप बताइएगा। When hyperbole goes to an extreme level that is completely impossible in reality, it is called adynaton. It is presented as an exaggeration, exaggerated comparison as contrast. उदाहरण देखिए, जैसे हम बोलते हैं फ्रेज ना, it is raining cats and dogs, ये अडाइनेटॉन का उदाहरण है। और उदाहरण देखिए, it will be 10 billion years before we are finished cleaning up this room, कि हमें इस कमरे को साफ करने में 10 बिलियन साल लग जाएँगे। I am so hungry I could eat horse, मैं इतना भूखा हूँ कि मैं घोड़े को खा लूँ। एक्सट्रीम, uh, आपको एग्जैजरेशन लग रहा है कि नहीं? Over statement, extreme over statement लग रहा है कि नहीं? My mom is going to kill me when she gets home, जब मैं आज घर पहुंचूँगा मेरी माँ तो मुझे जान से मार देगी। Okay, are you getting my point? आज के बाद एडाइनेटॉन भूलेगा क्या? Extreme form of hyperbole, okay, is called adynaton. क्या आज के बाद आपको भूलेगा ये? मुझे नहीं लगता भूलना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 2 आपकी स्क्रीन पर है। A reference to someone or something that is known from history, literature, religion, politics, sports, science or another branch of literature is. किसी का जब हम रेफरेंस देते हैं, someone or something, किसी व्यक्ति का या किसी चीज का जब हम रेफरेंस देते हैं, ओके, जो कि इतिहास में बहुत जिसका नाम है, साहित्य में जिसका बहुत नाम है, धर्म में, राजनीति में, खेल में, साइंस में, ओके, जो हम एक पासिंग रेफरेंस देते हैं उसे क्या कहते हैं? इल्यूजन कहेंगे, अलूजन कहेंगे, फ्यूजन कहेंगे, कंफ्यूजन कहेंगे, क्या कहेंगे बताइए? भूलना भी नहीं चाहिए, वॉरियर्स फैमिली के हिस्सा हैं आप। बता तो रहा हूँ, ये सारी नोट्स जो मैं एक क्वेश्चन टॉपिक टू बुक जो हमारा पढ़ाने का ढंग है, पहले क्वेश्चन उसके बाद उसकी व्याख्या, ये जो पढ़ाने का ढंग है, मैंने आज कई बुक को ये चीज जब मैं, अ, नोट्स बनाता हूँ तो कई बुक को लेके, चाहे वो राउटलेज हो, चाहे एम एच अब्राहम हो, गगन राय हो, बी प्रसाद हो, जे ए कडन हो, क्रिस बैल्डिक हो, इन सबको मिला के नोट्स हमारे बनाए जाते हैं। किसी एक ऑथर का नहीं आता, एम एच अब्राहम का आ जाए, क्रिस बैल्डिक का आ जाए, अगर कोई कहे नहीं एक ऑथर से आ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। इतने लोगों ने literary terms, forms and movement पे किताबें लिख दी, एक से क्यों आएगा?
ओके, इसमें अलूजन बिल्कुल सही है। अलूजन में किया क्या जाता है, जैसे मैं आपको कहूं कि आप उसका बिल्कुल उसका घमंड रावण जैसा था, उसका घमंड रावण जैसा था। देखिए अलूजन का जो उद्देश्य होता है, अलूजन का उद्देश्य होता है अपनी बात को कॉम्प्रेस्ड फॉर्म में कहना, अपनी बात को शॉर्ट में कह जाना। अब मैं उसके घमंड की अगर व्याख्या करूं कि अरे वो बहुत घमंडी था, ये है वो है, अपने आप को किसी के आगे कुछ नहीं समझता था, उसने इतने लोगों को मारा, इतने लोगों का शोषण किया, इतने लोगों का बलात्कार किया, उससे अच्छा हम कह दिया सीधे उसका घमंड रावण जैसा था, या उसका घमंड घमंड में बिल्कुल रावण ही था। तो रावण कह के एक हिस्टोरिकल या मिथिकल फिगर है रावण, हमने अपनी बात को शॉर्ट में कह दिया। ओके, जैसे कोई पढ़ने में बहुत इंटेलिजेंट है, अरे तुम तो विवेकानंद हो, ये क्या हो गया, अलूजन हो गया। विवेकानंद एक ऐसे व्यक्ति थे जो बहुत इंटेलिजेंट थे, तो एक पासिंग रेफरेंस होता है अलूजन, ओके, लिटरेचर में। यहां पर देखिए, An allusion is a pass, a reference या passing reference or mention a person, event, statement, piece of art, history, myths, religion और पॉपुलर कल्चर। किसी भी एक चीज का मेंशन हो जाएगा। जैसे मैंने कहा कि वो तो बिल्कुल रावण जैसा है घमंड में, तो बस रावण को आप अगर जानते हैं तो आप जान जाएंगे वो कैसा घमंडी है। ओके, इवेंट, जैसे इवेंट के बारे में हम कई बार कहते हैं ना कि बिल्कुल महाभारत छिड़ा हुआ है। अगर आप महाभारत जानते हैं, मैंने कह दिया कि अरे उनके घर में तो महाभारत मची हुई है, ये अलूजन है, मतलब बहुत ज्यादा झगड़े हो रहे हैं। Statement, piece of art, history, myth, religion, ये कहीं से भी अलूजन हो सकता है। The reference is usually indirect within the writing since the person, place or thing is not mentioned directly. It is assumed that the reader already has knowledge of what is being re, uh, referenced. ये जब कोई व्यक्ति या कोई जो साहित्यकार है अलूजन का जब प्रयोग करता है तो वो ये मान के चलता है कि पढ़ने वाला उस चीज से वाकिफ होगा। मैं अगर जैसे आपको कहूं कि जैसे कि, अ, मैं आपको कहूं कि मैं तुम्हें फिलिप्पी के मैदान में मिलूंगा, तो अगर आप फिलिप्पी का मैदान जूलियस सीजर में नहीं जानते तो आप समझ ही नहीं पाएंगे। अगर मैं कहूं कि नहीं बिल्कुल वो तो बिल्कुल उसका स्वभाव बिल्कुल वो स्वभाव में बातचीत में उस बिल्कुल राम जैसा है, तो राम के कैरेक्टर को अगर आप नहीं जानते तो जो लिखने वाला है वो ये मान के चलता है कि जो मैं अलूजन दे रहा हूं उससे जो पढ़ने वाला है वो परिचित होगा। Therefore, an allusion is when a piece of writing tries to hint at a person, place, thing, literature or art. An allusion is when we hint at something and expect the other person to understand what we are referencing. Example देखिए, एग्जाम्पल से समझ में आएगा। I met a man who was romantic and a true Romeo. मैं एक आदमी से मिला जो बिल्कुल की बहुत रोमांटिक था और एक ट्रू रोमियो था। अब रोमियो यहां पे कहां का अलूजन आया है? यहां पे अलूजन आया है Romeo and Juliet by Shakespeare का। ओके, अरे वो तो बिल्कुल रोमियो है। तो रोमियो कह के हमने, अगर रोमियो का कैरेक्टर कोई जानता है, रोमियो का चरित्र चित्रण कोई जानता है, तो वो सब समझ जाएगा। हमने शॉर्ट में अपनी बात कह दी कि वो तो बिल्कुल रोमियो है। तो I hope आपको अलूजन समझ में आ गया होगा। विनीत अवस्थी जी बिल्कुल, I, uh, conveyed your, uh, regards to ma'am. Question number 3, Anagnorisis is a term used by Aristotle to mean. देखिए ये ट्रेजेडी वाला जो वीडियो है हमारा फ्री में यूट्यूब पर है, मैंने ट्रेजेडी को बहुत ही वृहद ढंग से, विस्तृत ढंग से पूरे कॉन्सेप्ट से पढ़ाया है, वहां से ये क्वेश्चन है। आप बताएं एनाग्नोरिसिस क्या होती है। Anagnorisis is a term used by Aristotle to mean recognition or discovery, tragic flaw, hamartia, none of these. Question number 3. Tabassum साहब जी बिल्कुल सबको लाइक करना चाहिए, इतनी अच्छी क्लास में भी लाइक नहीं करेंगे। मैं तो अपना बता रहा हूं, पांच पांच छह छह किताबों का निचोड़ आपके पास ले आता हूं मैं। Thank you very much Zakir Ali ji. Anagnorisis is a term used by Aristotle to mean okay, recognition और डिस्कवरी। ट्रेजेडी पर जिन लोगों ने मेरे वीडियो को देखा है उसमें सब असाइड, सलिलॉकी, ये सारा एनाग्नोरिसिस, हैमर्शिया, सारी चीजें मैंने क्लियर की है। तो यहां पर एनाग्नोरिसिस का अरिस्टोटल से क्या मतलब है, रिकॉग्निशन से मतलब है या डिस्कवरी से मतलब है। ओके, ध्यान में रखना है। आइए इसको देख भी लेते हैं। कॉन्सेप्ट का क्लियर होना बहुत जरूरी है। टॉपिक टू बुक इसी को कहते हैं। पहले आपने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन किए, अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा है तो हम व्याख्या देख लेंगे, समझ में आ रहा है हम आगे बढ़ जाएंगे। ओके, जब मैं कहता हूं टॉपिक टू बुक पढ़ाई कीजिए, बुक टू टॉपिक नहीं, पहले किताब नहीं पढ़नी है। मैं पढ़ने के साथ प्रैक्टिस की बात मैं करता हूं। और LITERARY TERMS, FORMS AND MOVEMENT में किसी एक बुक के सहारे रहे तो बिल्कुल नैया पार नहीं होगी, चाहे वो क्रिस बैल्डिक हो, चाहे अब्राहम हो, चाहे राउटलेज हो, चाहे गगन राय हो, चाहे बी प्रसाद हो, सबका निचोड़ आपको मैं दे रहा हूं। सात आठ जो पूरे वर्ल्ड फेमस LITERARY TERMS की बुक्स लिखी गई हैं उन सब का निचोड़ मैं आपको दे रहा हूं। एनाग्नोरिसिस क्या होता है? The Greek word for recognition. Greek में एनाग्नोरिसिस बोलते हैं, इंग्लिश में रिकॉग्निशन बोलते हैं, और discovery. Used by Aristotle in his poetics. कहां यूज किया गया? अरिस्टोटल ने अपनी पोएटिक्स में यूज किया to denote the turning point in a drama. एक ड्रामा में ये एक टर्निंग पॉइंट होता है at which character, usually the protagonist, जहां पर हीरो को यह पता चल जाता है। क्या पता चल जाता है? ड्रामा में खासकर ट्रेजेडी में एक ऐसा मोमेंट आता है जब हीरो को यह पता चल जाता है कि वाकई में क्या स्थिति है। ओके, मैकबेथ है, मैकबेथ को भी एक समय के बाद पता चल जाता है कि वो उसने क्या कहां गलती की है, ओके, कहां ठगा गया है, विचेज के जरिए ठगा गया है। एक ट्रेजिक हीरो के जीवन में एक मोमेंट आता है जब उसे पता चल जाता है कि हमने कहां गलती की, इसी को वो जब पहचान लेता है, रिकॉग्नाइज कर लेता है कि उसने क्या गलती की, तो उसी को क्या बोलते हैं, रिकॉग्निशन बोलते हैं, उसी को ग्रीक में बोलेंगे एनाग्रेसिस। Okay, recognizes the true state of affairs having previously been in error or ignorance. पहले जिन चीजों से वो अनजान था उसे एक ऐसा मोमेंट आता है जब पता चल जाता है। एग्जाम्पल देखिए, ध्यान से देखिएगा, मैकबेथ में एग्जाम्पल देखिए रिकॉग्निशन का, एनाग्रेसिस का कहां है। One such moment in Macbeth occurs in the final scene when Macbeth on the battlefield, Macbeth battlefield में है, encounters vengeful Macduff. Macduff से जब उसकी लड़ाई होने वाली है मैकबेथ की, who declares that he is not of woman born. Macduff कहता है कि मैं एक महिला से, महिला से जो स्वाभाविक जन्म होता है वैसे नहीं, मैं सिजेरियन मेरा जन्म हुआ है, मुझे पेट फाड़ के निकाला गया था। जबकि विचेज ने क्या भविष्यवाणी की थी कि जो महिला से जन्म नहीं लिया होगा वही तुम्हें मारेगा। But instead untimely ripped from the womb of his mother, which is now called C section. आज जिसे सी सेक्शन कहते हैं वैसे मैकडफ का जन्म हुआ था। This is the moment when Macbeth learns that the prophecy of witches is about to come true. तभी यहां पर एहसास होता है, पहचान होती है, रिकॉग्निशन होता है, एनाग्रेसिस होती है मैकबेथ को कि यहां पर क्या, कहां पर मैंने गलती की, विचेज की बात मान के ये तो मैं ठगा गया कि मैकडफ तो उसके तो सिजेरियन बर्थ हुआ है, वो तो स्वाभाविक रूप से नहीं जन्मा है जैसे जन्म होता है, नॉर्मल बर्थ होती है। And that Macduff would kill him. Though Macbeth realizes that he is destined, Though Macbeth realizes that he is destined, he continues to fight with Macduff, who eventually kills him. अंत में मैकबेथ मारा जाता है, लेकिन मरने के पहले एनाग्रेसिस की निशानी है, पता तो चल जाएगा अंत में कि हमने कहां गलती की। ट्रेजिक हीरो को पता चल जाता है कि हमने कहां गलती की, लेकिन अब वो उसे सुधार नहीं सकता। जब तक उसे पता चलता है तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। अंत में मैकडफ उसे मार देता है। ओथेलो से एग्जाम्पल लीजिए एनाग्रेसिस का, देखते हैं आपको एनाग्रेसिस आज के बाद कभी नहीं भूलेगी। There is another example in another play, Othello. Othello believes only what others tell him. पूरी कहानी में अगर आप देखेंगे जो दूसरे कहते हैं ओथेलो वही बिलीव करता चला जाता है, specially those who come to see him first. He believes in the story of deceit of Iago. Iago की हर एक बात पे वो यकीन करता है, डेस्डेमोना के बारे में कि डेस्डेमोना गलत है, कैरेक्टर की गड़बड़ है, though it is based on words and not, uh, and handkerchief, yet he does not trust Desdemona. Desdemona पर वो विश्वास नहीं करता। The moment of recognition occurs when he realizes that he has wrongly killed his beloved wife. अंत में उसे पता चलता है कि उसने गलत अपनी वाइफ को बिल्कुल गलत मारा है, उसकी वाइफ बिल्कुल सही थी। वहां पर उसे रिकॉग्निशन होता है। Therefore he kills himself too, इसीलिए वो खुद को भी मार लेता है। मतलब ट्रेजिक हीरो की डेथ निश्चित है, एनाग्रेसिस होने के बाद, पहचान होने के बाद ट्रेजिक हीरो को बहुत देर हो चुकी होती है। I hope you are getting my point.
क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं। Analepsis is commonly referred as, analepsis को कॉमनली क्या बोला जाता है? Flash forward, flashback, flash light, flash round, क्या बोला जाएगा? एनालेप्सिस को क्या बोला जाएगा बताएं आप लोग। Thank you very much Sadhana ji, आप लोगों की मेहरबानी है कि आप पहचानती हैं मैं मेहनत करता हूं। अगर चार छह किताबों से, वर्ल्ड फेमस किताबों से कंटेंट और क्वेश्चन लेके आता हूं तो उसको रिकॉग्निशन आप लोग देते हैं, ये आप लोगों की बहुत बड़ी बात है। आज हमने सोचा बुक बता ही दें जिन बुक से मैं, चूंकि उतनी सारी बुक्स आपको पढ़नी पॉसिबल नहीं है। ये सारा का सारा मैटर जो मैं बता रहा हूं राउटलेज से है, एम एच अब्राहम से है, गगन राय से है, बी प्रसाद से है, जे कडन से है, ऑक्सफोर्ड की क्रिस बैल्डिक से है। एक बुक से थोड़े कोई बनाता है। जब कोई एक्सपर्ट बैठता है तो उसके पास जाहिर सी बात है, कोई भी अगर यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर है उसके पास दस किताबें हैं। ओके, फोर का सभी लोग, ज्यादातर लोग बी आंसर कर रहे हैं और जो लोग बी आंसर फोर का कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है यहां पर। ओके, और चाहे वो निष्ठा सिंह हो, ओके, सुरभि वर्मा, दीपक कुमार शर्मा, ओके, पूजा सिंह जी, सोनी पांडे, सभी का नाम हो सकता है ना ले पाऊं चूंकि एक्सप्लेन ज्यादा करना है आज। ओके, तो यहां क्या हो जाएगा, फ्लैशबैक। एनालेप्सिस, एनालेप्सिस का दूसरा नाम क्या है? फ्लैशबैक। ध्यान में रखिएगा, पूछा जाएगा, बहुत हद तक संभावना है। एनालेप्सिस प्लूरल क्या हो जाएगा ये भी देखते चला कीजिए, सिंगुलर प्लूरल भी पूछा जाएगा। एनालेप्सिस को प्लूरल बनाएंगे तो एनालेप्सेस हो जाएगा, ये आई जो है ई में बदल जाएगी। और फॉर्म ऑफ एनाक्रोनी, एनालेप्सिस क्या है, इसके लिए एक और वर्ड है एनाक्रोनी, ये सब ध्यान में रखना पड़ेगा। एनालेप्सिस एक एनाक्रोनी का प्रकार है by which some of the events of a story are related at a point in the narrative after later story events have already been recounted. आप लोगों से कितने लोगों ने फोर्स देखी है, जॉन अब्राहम की फोर्स? वो शुरुआत होती है जब उसे गोली मारी जाती है। कहने का मतलब जो बैकग्राउंड स्टोरी, जिस तरह एपिक में कोई कहानी मीडिया रेस से शुरू होती है, जिस तरह एपिक में, कहने का मतलब जो बैकग्राउंड स्टोरी बाद में बताई जाती है, ओके, उसे कहते हैं एनालेप्सिस। ओके, मान लीजिए कहानी पूरी ये है, यहां से यहां तक कहानी है, ओके, ये यहां से यहां तक कहानी है, लेकिन मूवी शुरू हुई यहां से, यहां से शुरू हुई मूवी, यहां से शुरू होके यहां तक पहुंच गई मूवी, उसके बाद यहां की कहानी बताई गई। ओके, यहां की कहानी बताई गई कि पहले क्या हुआ था। ओके, तो एनालेप्सिस में क्या होगा, ये एनाक्रोनी का एक प्रकार है बाय विच कुछ इवेंट ऐसी होती हैं, ओके, जिन्हें बाद में बताया जाता है। और इसे क्या-क्या कहते हैं? रेट्रोस्पेक्शन भी कहते हैं, फ्लैशबैक भी कहते हैं। ध्यान में रखिएगा, retrospection, flashback. Analepsis enables a storyteller to fill in background information about characters and events. Analepsis से क्या होता है, जो बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन है वो बता दी जाती है, जो पहले क्या हुआ था वो बात बता दी जाती है। अब जैसे एनालेप्सिस भी एक ऐसे ही नैरेटिव है, एपिक की तरह इन मीडिया रेस्ट से शुरू होता है, ओके, बैकग्राउंड स्टोरी बाद में बताई जाती है। एनी, एनी डाउट एनालेप्सिस में कोई डाउट है? फ्लैशबैक, एनालेप्सिस, एनाक्रनी, ओके, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। एक तरह से इसमें फ्लैशबैक में आदमी कहता नहीं मूवी फ्लैशबैक में चली गई। फ्लैशबैक मींस कहानी कहीं और से शुरू हुई थी। मान लीजिए अमिताभ बच्चन की मूवी है, वो अपने बचपन के बारे में बताने लग गए, कहानी कहां चली गई? फ्लैशबैक में चली गई। क्वेश्चन नंबर 5 पे आते, What term is used when repetition of the same word or words at the start of two or more lines? What term is used when repetition of the same word or words at the start of two or more lines? कोई, अ, लाइन है, ओके, स्टार्ट हो रही है, स्टार्ट में भी वही वर्ड आया, दूसरी जगह पर भी वही वर्ड आया, या तीसरी जगह पर भी वही वर्ड आ रहा है, तो उसे क्या बोलेंगे? मतलब एक पोम है या कोई चीज है, पहली लाइन में भी शुरुआती में वही, शुरुआत में वही वर्ड आया है, दूसरी लाइन में भी शुरुआत में वही वर्ड आया, तीसरी लाइन में भी शुरुआत में वही वर्ड आया, तो क्या होगा? एनाफोरा होगा, एनेक्डोट होगा, पेरीफेरी होगा, कॉन्सोनेंस होगा। ज्यादातर लोग ए रिस्पॉन्ड कर रहे हैं और मुझे लगता है ए यहां बिल्कुल सही है। ओके, आपका जवाब ए सही है। जिन लोगों ने भी ए रिस्पॉन्ड किया, चाहे वो रागिनी राय हो, ओके, निष्ठा सिंह हो, learner Shalini, Neha Dwivedi, Sadhana Singh, Smita Singh, very good, okay, Swati Shukla, okay, good, A is the right answer. अब देखिए एनाफोरा क्या होता है? फिगर ऑफ स्पीच होता है। आप कहते हैं ना फिगर ऑफ स्पीच सर आप नहीं बताते, एनाफोरा भी एक फिगर ऑफ स्पीच है in which words repeat at the beginning of successive clause, phrases and sentences. Beginning में होगा तो एनाफोरा होगा, ओके, ध्यान में रखिएगा। बिगिनिंग में, पहली लाइन की बिगिनिंग में अगर वही शब्द आ रहा है, दूसरी लाइन की बिगिनिंग में वही शब्द आ रहा है, तीसरी लाइन की बिगिनिंग में वही शब्द आ रहा है, तो एनाफोरा हो जाएगा। Anaphora is related to apostrophe. ये एपिस्ट्रफी से कैसे रिलेटेड है, ध्यान रखिए। Which Is the repetition of words at the end of successive clause. इसका जस्ट ऑपोजिट एपिस्ट्रोफी हो जाता है, जहां पर एक लाइन खत्म हुई यहां पर वही वर्ड आया, दूसरी लाइन जब खत्म हुई वहां पर वही वर्ड आया, तीसरी लाइन खत्म हुई तो वहां वही वर्ड आया, तब क्या हो जाएगा? एपिस्ट्रोफी हो जाएगा। अगर कोई आपसे एनाफोरा का ऑपोजिट पूछता है तो आपको क्या बताना है? एपिस्ट्रोफी बताना है। ओके, एपिस्ट्रोफी एनाफोरा का जस्ट ऑपोजिट हो जाता है। इसमें क्या होता है? Repetition of words at the end of successive clauses. वहां था बिगिनिंग था, यहां पर एंड ऑफ सक्सेसिव क्लॉजेज है एपिस्ट्रोफी में। ओके, अब देखिए एक एग्जांपल देखिए। In his poem London William Blake makes use of anaphora with variation. ये देखिए एनाफोरा का यूज देखिए। In every cry of every man, in every infant's cry of fear, in every voice, in every ban, the mind fogs, fogged manacles I hear. In every यहां आया, इन एवरी यहां भी आया, इन एवरी यहां भी आया। ये किसका एग्जाम्पल हो गया? एनाफोरा का। अगर यहां पर आता in every, in every, in every last में तो क्या हो जाता? एपिस्ट्रोफी हो जाता। अब एपिस्ट्रोफी के एग्जाम्पल भी देख लीजिए जो कि ऑपोजिट है एनाफोरा का। एपिस्ट्रोफी क्या होता है? फिगर ऑफ स्पीच ये भी है जिसमें अंत के जो शब्द हैं वो रिपीट होते हैं हर एक लाइन में। ओके, एग्जाम्पल देख लीजिए, सबसे फेमस एग्जाम्पल हम सबको पता है एपिस्ट्रोफी का सबसे फेमस एग्जाम्पल देखिए, जो कि, अ, किसने दिया था? अब्राहम लिंकन ने दिया था। Government of the people, people आया, बाय द पीपल, पीपल आया लास्ट में दूसरे, फॉर द पीपल, पीपल आया। ये किसका उदाहरण हो गया? एपिस्ट्रोफी का उदाहरण हो गया। इसमें क्लॉज या सेंट-, फ्रेज या सेंटेंस के अंत में पीपल, पीपल, पीपल बार बार आ रहा है। ओके, ये एपिस्ट्रोफी का उदाहरण हो गया। क्वेश्चन नंबर 6 पे आते हैं। Epistrophe, E P I S T R O P H I R, uh, Ragini Rai ji. Okay, question number 6, the term used for repetition of a word or phrase as the beginning of successive clause. बताएं फिर से, लगभग वैसा ही क्वेश्चन है, आप बताएं इसका उत्तर क्या होगा। The term used for repetition of a word or phrase at the beginning of successive clause. Question number 6 का जवाब दे। Thank you Ruby, uh, Ritu Tripathi ji, बिल्कुल। मैं कभी बुक्स के नाम नहीं लेता, कितनी बुक्स और कितने अपने नोट से तैयार करता हूं, ये बताना कई बार जरूरी हो जाता है कि आप लोग बहके ना। कोई एक बुक पर्याप्त नहीं होती, इसीलिए LITERARY TERMS, FORMS और MOVEMENT के लिए आप लोगों को मैंने बुक नहीं बताई, क्योंकि मैं 10 बुक आपको बता दूंगा उसका क्या मतलब है। उससे अच्छा है 10 बुक से हम आपको मैटर तैयार करें और दें, वो ज्यादा अच्छा है ना। अब राउटलेज है, एम एच अब्राहम है, लैंग्वेज भी टफ है, ओके, बी प्रसाद हैं, क्रिस बेल्डिक हैं, कितना आप पढ़ेंगे, कोई रिसर्च थोड़े आपको करना है। ये टीचर की जिम्मेदारी है कि वो कई बुक से आपको बताए।
ओके, एनाफोरा ही उत्तर होगा। मैंने जानबूझ के रखा था कि मेरे समझाने के बाद आपके समझ में आया या नहीं। यहां पर ए बिल्कुल सही आंसर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। It is a very short tale which is told by a character in a literary work. It is known as. Very short tale है, दिए गए विकल्पों में से बताना है। It is a very short tale which is told by a character in a literary work. It is known as. क्या, किस नाम से जानी जाएगी? बहुत छोटी सी कहानी है। ओके, एक कैरेक्टर किसी लिटरेरी वर्क में इस कहानी को बताता है। एनेक्डोट होगा, मिथ होगा, फेबल होगा, स्टोरी होगा, बताइए। Question number 7, Vineet Awasthi ji A respond कर रहे हैं, प्रमोद कुमार जी ए रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, प्रदीप जी ए रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। Okay, anecdote is the right answer. जिन लोगों ने भी ए रिस्पॉन्ड किया बिल्कुल सही है, और आप गूगल जरूर कीजिएगा, मैं तो LITERARY TERM का एक एक चीज आपको क्लियर कराऊंगा ही। आप देखिएगा what is the difference between anecdote and fable. Okay, you should understand the difference between anecdote and fable. Fable दूसरी चीज हो गई, एनेक्डोट दूसरी चीज हो गई। एनेक्डोट एक बहुत छोटी सी कहानी होती है जो क्या किस लिए कही जाती है, एक लिटरेरी वर्क में किसी अपने पॉइंट को प्रूव करने के लिए कही जाती है। इसका एक्सप्लेनेशन भी देख लेते हैं। एनेक्डोट क्या होता है आज के बाद कभी नहीं भूलेगा आपको, मैं इसकी गारंटी देता हूं। ओके, प्रोनाउंस क्या किया जाएगा, anecdote is a very short story. ध्यान रखिएगा, वेरी शॉर्ट स्टोरी पे आप ध्यान रखिएगा, very short story that is significant to the topic. किसी टॉपिक की बात कर रहे हैं तो उसके लिए सिग्निफिकेंट होती है। मान लीजिए मैं ईमानदारी की बात कर रहा हूं, मान लीजिए मैं प्यार की बात कर रहा हूं, ईमानदारी की बात कर रहा हूं, और बीच में आपको एक छोटी सी कहानी सुना दूं, वो एनेक्डोट हो जाएगी उसको प्रूव करने के लिए। Usually adding personal knowledge और experience to the topic. Basically anecdotes are stories, होती स्टोरीज ही हैं। Like many stories, anecdotes are most often told through speech, they are spoken rather than written. ये लिखने के लिए नहीं होती, ये स्पीच में ही कही जाती हैं। Okay, they are not meant for writing, speech में ये कही जाती हैं। Okay, anecdotes. The term anecdote originally comes from the Greek meaning things unpublished. Anecdote का ओरिजिन ग्रीक है, ध्यान रखिएगा, ओरिजिन पूछा जाता है, इसका मतलब क्या होता है, थिंग्स अनपब्लिश्ड। बिल्कुल इरफान मलिक जी, फेबल आपने बिल्कुल सही बताया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 8।
Very short story Ruby ji, okay, anecdote is very short story. अपनी स्पीच में आप जैसे बातचीत कर रहे हैं, कोई पॉइंट को प्रूव करना हुआ, ओके, तो आपने कोई एक कहानी छोटी सी बता दी, बात करते करते वो एनेक्डोट हो गई। Not that I loved Caesar less, but that I loved Rome more, the figure of speech is. कौन सी फिगर ऑफ स्पीच है? एपिग्राम है, लाइटटीज है, पन है, एंटीथेसिस है। बिल्कुल Deepak Kumar Sharma ji, you are right. It is not similar to short story. Short story is meant for, uh, uh, Pritika Rai ji. मैंने जैसा कि बताया कि शॉर्ट स्टोरी तो लिखी जाती है, एनेक्डोट लिखने के लिए नहीं होती। कोई अपना भाषण दे रहा है, स्पीच दे रहा है, बीच में उसने छोटी सी कहानी सुना दी अपने पॉइंट को प्रूफ करने के लिए। ओके, शॉर्ट स्टोरी तो लिखी जाती है, शॉर्ट स्टोरी अलग हो गई, बहुत छोटी सी कहानी होती है anecdote, very short story. Okay, question number 8। Okay, ज्यादातर लोग डी आंसर दे रहे हैं। Okay, antithesis is the right answer over here. Okay, there is no doubt about it. Okay, not that I loved Caesar less, but that I loved Rome more. कौन बोलता है ये बताइए? एंटीथेसिस है। This statement is uttered by whom? किसके द्वारा ये अटर किया गया? Who uttered these, uh, this statement? Okay, D is the right answer. Antithesis देख लीजिए एक बार फिर से, भूलिएगा नहीं। In antithesis, a striking opposition or contrast of words or sentiments is made. Striking opposition होगा, कंट्रास्ट होगा, मतलब बहुत आपका ध्यान आकर्षित करने वाला विरोधाभास होगा। ओके, कंट्रास्ट होगा। ओके, चाहे वो कंट्रास्ट सेंटिमेंट्स का भी हो सकता है। Okay, in the same sentence it is employed to secure emphasis, जोर देने के लिए ये चीज कही जाती है। एग्जाम्पल देख लीजिए, बहुत टिपिकल एग्जाम्पल है, कई बार पूछा गया है, मैन प्रपोजेस गॉड डिस्पोजेस। दूसरा जो एग्जाम्पल है, better 50 years of Europe, better 50 years, यहां 50 इयर्स की बात हो रही है, then a cycle of Cathay. Give every man thy ear, देखिए यहां एवरी है, give every man, every man thy ear but few thy voice. Antithesis है। Speech is silver but the silence, speech यहां पर और साइलेंस यहां पर, but the silence is golden. To err is human, to forgive divine. Okay, human divine antithesis है। Many are called but few are chosen. Many Few, okay, antithesis है। Okay Mahjabeen Fatima ji, I got it. उसके अलावा he had his jest and they had his state. Okay, यहां पर जेस्ट की बात हो रही है, ओके, और यहां स्टेट की बात हो रही है। The Puritans hated bear baiting not because it gave pain to the bear, but because it gave pleasure to the spectators. Pain और प्लेजर में एंटीथेसिस हो गया। एक ही क्वेश्चन में 10 12 कोई 15 क्वेश्चन हो गए या नहीं हो गए, आप बताएं। ये सारे एग्जाम्पल आपको याद रहेंगे, एंटीथेसिस कभी गलत ही नहीं होगा, कभी गलत नहीं हो सकता। इसीलिए मैं इतने बड़े दावे करता हूं कि मेरी मॉक ड्रिल से बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। Art for art sake is associated with, art for art से किससे एसोसिएटेड है? एस्थेटिक्स से, the idealist, the images, none of these. Okay, Brutus is the right answer. Shaila Anjum ji, Sunil Kumar ji, जिन लोगों ने भी ब्रूटस आंसर दिया है वो बिल्कुल सही है। Question number 9, art for art sake किससे एसोसिएटेड है? 9 का ए, बी, सी, डी, कौन सा जवाब सही होगा? बिल्कुल एस्थेटिक मूवमेंट से रिलेटेड है। A is the right answer, definitely A is the right answer, undoubtedly. और बहुत अच्छी बात है, ज्यादातर लोगों ने सही आंसर दिया है, लेकिन इसकी जब मैं व्याख्या करूंगा तो और ढेर सारे क्वेश्चन आपको मिलेंगे इससे। एक मेरे प्रश्न में 10 प्रश्न होते हैं। The aesthetic movement came into being in 1880s, ये ध्यान में रखिए, 19वीं शताब्दी के अंतिम लगभग दशक में, okay, 1880s, its leaders declared that artist's religion should be the creation and worship of beauty. इसके जो नेता थे क्या मानते थे कि जो एक कलाकार है उसका धर्म होना चाहिए ब्यूटी की, सुंदरता की, सौंदर्य का पू-, की पूजा करनी चाहिए। Okay, Aestheticism known as the aesthetic movement began towards the close of the 19th century. कब ये शुरू हुआ पूछा जा सकता है, कब शुरू हुआ ये, कब शुरू हुआ? Began towards the close of the 19th century. 19वीं शताब्दी खत्म होने वाली थी तब ये शुरू हुआ एस्थेटिक मूवमेंट, ध्यान में रखिएगा। The origin of this movement dates to the reverence of beauty instilled by Keats. अब देखिए कीट्स की जैसे जो बैलड है, कौन सा बैलड है कीट्स का, जो एग्जाम्पल है एस्थेटिक्स का, प्री राफेलाइट जिसे बहुत प्रेज करते हैं, हम्म, ले बैल डांसन्स मर्सी, बिल्कुल आर्ट फॉर आर्ट सेक पे लिखा गया है। एंड प्री राफेलाइट्स, ये सब बहुत सपोर्ट करते थे आर्ट फॉर आर्ट सेक को। जितने भी प्री राफेलाइट्स हैं, कीट्स हैं, ऑस्कर वाइल्ड, सबसे प्रसिद्ध नामों में ऑस्कर वाइल्ड का नाम आता है। पूछा जा सकता है आपसे कि कौन इसमें से एस्थेटिक मूवमेंट से नहीं जुड़ा है। कीट्स जुड़े हुए हैं, सारे के सारे प्री राफेलाइट्स जुड़े हुए हैं, ऑस्कर वाइल्ड जुड़े हुए हैं, ये ध्यान में रखिएगा। वाल्टर पेटर जुड़े हुए हैं।
In England by Walter Pater, Oscar Wilde and several poets of the 1890s under the slogan I art for art. क्या ये इसमें भी दिया जा सकता है आई आर्ट फॉर आर्ट, जिसका इंग्लिश में मीनिंग होता है आर्ट फॉर द आर्ट से, इसको एडवोकेट किया इंग्लैंड में, खासकर वाल्टर पेटर, ऑस्कर वाइल्ड दो बड़े नाम हैं, ध्यान में रखिएगा। Question number 10, it is a short speech which is heard by the audience. Short speech, it is heard by audience. The speaker expresses to audience his private thoughts, but the other characters do not hear it. Stage पर जो दूसरे कैरेक्टर उसे नहीं सुन पाते। The term for such speeches, soliloquy, aside, dramatic monologue, monologue क्या होगा बताएं। Question number 10, respond immediately. It is a short speech which is heard by the audience. The speaker expresses, uh, to audience his private thoughts, but the other characters do not hear it. The term for such speeches. Tragedy वाले चैप्टर में सब कुछ पढ़ा चुका हूं। एग्जैक्टली इतना क्लियर डेफिनेशन आज तक यूट्यूब पर किसी ने नहीं बताया होगा सॉलिलॉकी और असाइड में जितना मैंने बता दिया। इसका मतलब है कि आप लोग बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देते थियरी के क्लासेस को। ट्रेजेडी पे मैंने बहुत अच्छे से समझाया था सारी चीजें। ट्रेजेडी वाला जो वीडियो पड़ा हुआ है बहुत अच्छे से व्याख्या की गई है। ओके, जो लोग भी बी जवाब दे रहे हैं बिल्कुल सही, यहाँ असाइड होगा, सॉलिलॉकी नहीं होगा। सॉलिलॉकी शॉर्ट स्पीच होती ही नहीं, पहले ही समझ में आ जाता जिसने थोड़ा भी पढ़ा होगा। ट्रेजेडी वाला जो वीडियो है पूरा एक डेढ़ घंटे का वीडियो है बस, आई शॉर्ट स्पीच है। पहले तो पहला डिफरेंस हो गया, सॉलिलॉकी शॉर्ट नहीं होती, सॉलिलॉकी लॉन्ग होती है जब भी होती है। Short speech which is heard by audience, the speaker expresses to audience his private thought, audience को करता है अपना एक्सप्रेस करता है, but the other characters on the stage do not hear it. Soliloquy पहली चीज तो शॉर्ट स्पीच हो ये जरूरी नहीं है, लॉन्ग स्पीच भी हो सकती है। ओके, लॉन्ग स्पीच भी होती है, ओके, शॉर्ट नहीं होती, ये बहुत शॉर्ट होती है, पहला डिफरेंस। दूसरा डिफरेंस, जब सॉलिलॉकी बोली जाएगी तो स्टेज पर कोई नहीं रहेगा, no other characters are present on stage when soliloquy is uttered.
ओके, सिर्फ इसको भी, सॉलीलॉकी को भी सिर्फ ऑडियंस ही सुनेगी, असाइड को भी सिर्फ ऑडियंस सुनेगी, लेकिन असाइड में हो सकता है कि दूसरे कैरेक्टर्स मौजूद हों, लेकिन सॉलीलॉकी में तो दूसरे कैरेक्टर्स मौजूद ही नहीं होंगे, तो उनके सुनने का तो कोई सवाल ही नहीं उठता। अभी भी नहीं समझ में आया? सॉलीलॉकी में स्टेज पर कोई और कैरेक्टर मौजूद नहीं होगा, सिर्फ एक कैरेक्टर होगा जो बोलेगा, ऑडियंस सुनेगी। ओके, ये दोनों आर्टिफिशियल डिवाइसेस हैं। ये लॉन्ग स्पीच होगी, ये शॉर्ट स्पीच होगी। यहां स्टेज पर लोग हो सकते हैं लेकिन सुनेंगे नहीं। यहां स्टेज पर सिर्फ एक व्यक्ति होगा जो सॉलीलॉकी बोलेगा, दूसरा कोई होगा ही नहीं, तो सुनने का सवाल ही नहीं उठता। ड्रामेटिक मोनोलॉग है। ड्रामेटिक मोनोलॉग में पहले ही बताया कि एक व्यक्ति बोल रहा होगा और दूसरा एक साइलेंट लिसनर वहां मौजूद होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्रेजेडी वाला वीडियो देख लें जिन लोगों को ना समझ में आया हो अब भी। A campus novel is a novel whose main action is set in and around the campus of a university. Campus novel नाम ही है ना, यूनिवर्सिटी का कैंपस होता है, तो किसी यूनिवर्सिटी में सेटिंग इस नॉवेल की, इस कैंपस नॉवेल की सेटिंग कहां होती है? किसी न किसी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में होगी। The genre in its current form dates back to the early 1950s. 1950s से इसकी शुरुआत हुई। This kind of novel is also known as campus novel को आल्सो किस नाम से और किस नाम से जाना जाता है? 11 का जवाब दीजिए। ओके, ज्यादातर लोगों ने सही आंसर दिया है। जो campus novel is also known as academic novel, B सही हो जाएगा। Campus novel is also known as academic novel. बहुत सारी मूवी भी बनी हुई हैं कैंपस के वातावरण पे, स्कूल के माहौल पर, और बहुत सारे नॉवेल भी लिखे हुए हैं। चाहे चेतन भगत के बहुत सारे नॉवेल जो हैं वो कैंपस पे ही बेस्ड हैं। ओके, तो कैंपस नॉवेल को एकेडमिक नॉवेल भी कहा जाता है। ओके, ये बताएं आप। It is a grammatical term which refers to the inversion of word. एक ग्रामेटिकल टर्म है और इससे क्या होता है? इससे मतलब ये होता है इन्वर्जन ऑफ वर्ड्स। ये वर्ड्स का इन्वर्जन करता है। Inversion of word order from one clause to another. Inversion होता है एक क्लास से दूसरे क्लास में। It is chaos, chiasmus, innuendo, pleonasm. It is grammatical term which refers to the inversion of word order from one clause to another. Okay, एक क्लास का दूसरे क्लास में इन्वर्जन हो जाता है। एक क्लास में जो बात कही जाती है दूसरे क्लास में उसी का उल्टा कह दिया जाता है। क्या कहा जाएगा?
यहां पर जो लोग भी बी रिस्पॉन्ड कर रहे हैं वो बिल्कुल सही हैं और वो बिल्कुल समझ पा रहे हैं। कायास्मस को कई तरीकों से पूछा जाता है। ओके, जैसे यहां पर पूछा गया कि inversion from one clause to another करके यहां पूछ लिया गया। एक क्लॉज है वो ऐसे गया, ठीक है, एक क्लॉज ऐसे गया, दूसरा क्लॉज ये क्लॉकवाइज गया या दूसरा ऐसे चला जाएगा। जैसे मैं कहूं सत्य ही शिव है, शिव ही सत्य है, सत्य ही शिव है, शिव ही सत्य है, ये क्या हो गया? कायास्मस का उदाहरण हो गया। सत्य ही शिव है, पहले मैंने सत्य को शिव कहा, फिर मैंने कहा शिव ही सत्य है। समझ में आई बात? हिंदी में भी नहीं समझ में आई फिर तो मुश्किल है। फिर देखिए दूसरा क्वेश्चन देखिए, inversion in the second of two parallel phrases, inversion in the second of two parallel phrases in poetry is known as. उसी क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा के हमने पूछा है, inversion in the second of two parallel phrases. एक फ्रेज है, इसके यहां पर इन्वर्जन किया गया, दूसरा फ्रेज है उसके यहां पर इन्वर्जन किया गया, उसे क्या कहा जाएगा? Inversion in the second of two parallel phrases in poetry. Question number 13 आपकी स्क्रीन पर है, बिल्कुल कायास्मस का उदाहरण हो जाएगा एकदम। यह भी कायास्मस का उदाहरण है, जो लोग ए रिस्पॉन्ड कर रहे हैं वो बिल्कुल यहां पर सही है। देखिए उदाहरण देख लीजिए, आपके समझ में आ जाएगा। बहुत फेमस नेम है, जॉन एफ कैनेडी है, उन्होंने क्या कहा है? Let us never negotiate out of fear, let us never negotiate out of fear. Example देखिए, let us never negotiate out of fear, but let us never fear to negotiate, fear to negotiate, okay, out of fear, let us never negotiate out of fear, but let us never fear, never fear to negotiate, okay. ये कायास्मस का एक उदाहरण है। दूसरा देखिए, we shape our buildings and afterward our buildings shape us. We shape our buildings and afterward our buildings shape us. पहले हम अपने घर बनाते हैं, बाद में हमारे घर हमें बनाते हैं। ये विंस्टन चर्चिल ने बोला है।
और देखिए कायस्मस का उदाहरण, we were elected to change Washington, we were elected to change Washington and we let Washington change us. हमारा च-, अ, जो चु-, चुनाव किया गया था वॉशिंगटन को बदलने के लिए किया गया था, लेकिन वॉशिंगटन ने तो हमें ही बदल दिया। बिल्कुल यास्मीन जहां जी, fair is foul, foul is fair. तो आई होप, अ, कायास्मस समझ में आ गया होगा। Circumlocution is also known as, question number 14, circumlocution is also known as interrogation, alliteration, pun, periphrasis. आसान क्वेश्चन है लेकिन एग्जाम में बार-बार पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर 14, बिल्कुल Pooja Singh ji, thank you very much, wonderful example. Pramod ji बिल्कुल, आप लोग पढ़िए, अगर आप में दम है, आप में पैशन है, आप में जज्बा है, तो हम कुछ भी नहीं छोड़ेंगे, हम सारी चीजें कवर करेंगे। ओके, 14 का ज्यादातर लोग डी जवाब दे रहे हैं और मुझे लगता है डी सही है। सरकमलोक्यूशन जो है इसे ही पेरीफ्रेसिस कहते हैं। ओके, इसके एग्जाम्पल जरूर देखेंगे ताकि आपको कभी ना भूले। पेरीफ्रेसिस और सरकमलोक्यूशन एक ही चीजें हैं। पहली चीज, इन पेरीफ्रेसिस क्या कहा किया जाता है? A thing is presented in a roundabout expression. Periphrasis में किसी चीज को राउंड अबाउट एक्सप्रेशन में प्रेजेंट किया जाता है, प्रस्तुत किया जाता है। अब राउंड अबाउट किस चिड़िया का नाम है? Not done or said using the shortest, simplest और मोस्ट डायरेक्ट वे। राउंड अबाउट में कोई चीज कही जाती है पैराफ्रेसिस में, इसका मतलब है सीधे सीधे नहीं कही जाती। ओके, शॉर्टेस्ट तरीके से नहीं कही जाती। तो पेरीफ्रेसिस में कोई चीज कैसे कही जाती है, उपस्थित की जाती है, राउंड अबाउट एक्सप्रेशन में उपस्थित की जाती है। राउंड अबाउट का मतलब सीधे सीधे नहीं कही जाती, घुमा फिरा कर कही जाती है। ओके, बहुत सिंपल उदाहरण ले आया हूं। अगर मुस्टैच को, मूछों को अगर हम अंडर नोज हेयर क्रॉप्स कहें तो यह पेरीफ्रेसिस का उदाहरण हो गया, सरकमलोक्यूशन का उदाहरण हो गया। चाहे हम अंडर नोज हेयर क्रॉप कहें, अंडर नोज हेयर क्रॉप मेरे तो है नहीं, ओके, मूछ हो गई ना, लेकिन हम सीधे मुस्टास कह सकते थे, लेकिन हमने मुस्टास ना कह के उसको क्या कहा, अंडर नोज हेयर क्रॉप कहा। ओके, इसी तरह हम सीधे ग्रैंडफादर बोल सकते हैं, लेकिन अगर मैं ग्रैंडफादर को हम माय फादर्स फादर बोले तो यहां भी सरकमलोक्यूशन या पेरीफ्रेसिस हो जाएगा। ओके, ग्रैंडफादर को अगर हम सीधे, अ, सीधे सीधे ग्रैंडफादर ना कह के माय फादर्स फादर बोले तो यहां पर भी पेरीफ्रेसिस या सरकमलोक्यूशन हो जाएगा। ओके, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। गौतम रमेश बाबू, संजय कुमार जी, ओके, मुस्कुरा रहे हैं, बिल्कुल लिटरेचर की क्लास है, मुस्कुराने की वजह होनी चाहिए।
यहां पर देखिए, अच्छा क्वेश्चन है, आपकी स्क्रीन पर दिखता रहे मैं उतना ही ऊपर करूंगा। It is a plot device, it is a plot, uh, device which is used to cause suspense. देखिए, एक ऐसी प्लॉट की एक डिवाइस है जिससे सस्पेंस पैदा होता है। सस्पेंस वाली मूवी आपने देखी होगी, सस्पेंस थ्रिलर वाली। A story और plot line comes to an end suddenly, एकाएक स्टोरी खत्म हो जाती है। ओके, एकाएक स्टोरी खत्म हो जाएगी, आपको पता नहीं चलेगा कि अगले पार्ट में क्या होगा। मतलब पार्ट में जैसे सीरियल्स में बहुत होता है, ओके, कि बहू सास की तरफ चाकू लेके दौड़ी हुई है और बिल्कुल मारने ही वाली है, खत्म सीरियल। अब अगले दिन महिलाएं इस पे रहेंगी कि अब आगे क्या होगा, आगे क्या होगा, अगले एपिसोड में क्या होगा। तो वही एकाएक यहां पर एपिसोड खत्म हो जाता है। ये ऐसी प्लॉट स्टोरी होती है। It also has a large plot twist, इसमें बहुत ट्विस्ट एंड टर्न होते हैं। It leaves many questions unanswered, बहुत सारे सवालों का जवाब नहीं मिलता एक, एक सीरियल से, कई सीरियल देखने पड़ते हैं, कई एपिसोड देखने पड़ते हैं। If it puts the main character in a difficult dilemma, मुख्य जो किरदार है उसको डायलेमा में ही छोड़ देता है। The main character is confronted with the shocking revelation at the end of an episode of serialised fiction. इसे क्या कहेंगे हम? क्लिफ हैंगर कहेंगे, क्लिफ्टॉन कहेंगे, डायलेमा कहेंगे, हेमर्शिया कहेंगे। इस तरह के एपिसोड को, इस तरह के प्ले को जो कि एकाएक खत्म हो जाते हैं, फिर जब उसका दूसरा पार्ट आता है तब पता चलता है उसे क्या कहेंगे। Okay, cliffhanger is the right answer over here. Okay, cliffhanger is the right answer. और इसको सबसे पॉपुलर उदाहरण मैं आपको बताऊं, जब बाहुबली फर्स्ट पार्ट आई तो सब लोग सोचते रह गए थे कि कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा। ये क्लिफ हैंगर का बाहुबली पार्ट वन बहुत ही जबरदस्त उदाहरण है। हमें नहीं पता था जब तक बाहुबली का पार्ट टू नहीं आ गया, हमें नहीं पता चला कि कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा था। वो क्लिफ हैंगर का ही उदाहरण है Baahubali. Cliffhanger is a plot device in which a dilemma is presented at the end of a chapter. Dilemma, जैसे ही चैप्टर खत्म होगा तो एक डायलेमा की स्थिति आ जाती है कि आगे क्या होगा। Cliffhangers introduce a plot twist that is intentionally left unresolved या unsolved in order to enhance the suspense and drama of a story. Okay, Kattappa ने बाहुबली को क्यों मारा? बिल्कुल महजबीन जी, तो cliffhanger Kattappa, K for Kattappa, K for cliffhanger अगर हिंदी में लिखेंगे तो।
क्वेश्चन नंबर 16 पर आते हैं। ब्रजेश जी, पेड क्लासेस में पीडीएफ भी अवेलेबल है और चूंकि, अ, कॉपीराइट या बाकी चीज़ें बहुत सारे लोग अपना कह के प्रचारित करने लगते हैं, इसलिए आप पीडीएफ को हमारे ऐप पर ही देख सकते हैं। ओके, क्योंकि जो टॉपर्स नोट्स होता है, टॉपर्स स्टडी मटेरियल और दूसरी जगहों के स्टडी मटेरियल में फ़र्क होता है। मुझे अपनी तारीफ करते अच्छा नहीं लगता, लेकिन यही रीजन है। हम कोशिश करते हैं कि ओके, वेट फॉर कंक्लूजन। बिल्कुल यास्मीन जहां जी। The term code hero is associated with Faulkner, Hemingway, Mark Twain, John Steinbeck. Code hero किससे जुड़ा हुआ है? ओके, वेरी गुड, ज्यादातर लोग बी आंसर कर रहे हैं और यहां पर बी बिल्कुल सही है। ओके, कोड हीरो हेमिंग्वे से जुड़े हुए हैं। ओके, अर्नेस्ट हेमिंग्वे आपके LT GRADE के सिलेबस में भी हैं, लेकिन यहां पर यह जान लीजिए कि कोड हीरो आपसे LITERARY TERMS, FORMS, MOVEMENT में पूछा जा सकता है। ओके, TGT PGT में भी। तो कोड हीरो जो एक टर्म है वो हेमिंग्वे से जुड़ा हुआ है। आइए इसको देख लेते हैं। जो हेमिंग्वे का कोड हीरो है वो कैसा होगा, ये आप देख लीजिए अच्छे से। हेमिंग्वे का जो कोड हीरो है दोस्तों, वो the code hero is someone who after facing too many problems, बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करेगा, is able to withstand all trials, लेकिन हर जगह वो अडिग खड़ा रहेगा। इतना संघर्षशील है, इतना अडिग है, सारी प्रॉब्लम्स को फेस करने के बावजूद भी वो अडिग रहेगा। ओके, ही इज फ्री विल्ड, अपनी इच्छा का मालिक है, सेल्फ डिसिप्लिन्ड, आत्मानुशासन वाला है, typically and individualistic and lives up to the richness of life. वो अच्छे से अपनी लाइफ अपने उसूलों पर जीता है। He knows that in the end, जो कोड हीरो है हेमिंग्वे का, वो जानता है कि अंत में उसकी हार होगी। ओके, वो लूज करेगा, क्योंकि हम सभी लोग मृतप्राय हैं, एक दिन हमारी डेथ होनी है। But he believes that the true measure is how a person faces death. अब देखिए, जो हेमिंग्वे का, अ, का old man and the sea में सैंटियागो का कैरेक्टर है, अगर आपने पढ़ा होगा, आपको याद आ रहा होगा, तो आपको पता चलेगा कि सैंटियागो का कैरेक्टर कैसा है। कोड हीरो का प्रत्यक्ष ज्वलंत उदाहरण है। ओके, बिल्कुल। Question number 17, comedy of manners flourished in a particular period of England, which period is it? Comedy of manners है एक पर्टिकुलर पीरियड में फ्लरिश हुई, फली फूली इंग्लैंड में, कौन सा पीरियड था वो? एलिजाबेथन था, Victorian, restoration, romantic. Question number 17।
आप सब लोगों से बस एक निवेदन है, लाइक कर दीजिएगा ज्यादा से ज्यादा संख्या में और चैनल को प्लीज शेयर कीजिए। मैं इतनी मेहनत करके इतने सारे नोट्स से पढ़ाता हूं आप लोगों को, बस आपसे एक ही निवेदन करता हूं, करबद्ध निवेदन करता हूं कि चैनल को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और बिना लाइक किए नहीं जाएं। अगर आपको पसंद है मेरा पढ़ाना तो लाइक क्यों नहीं आखिर। Okay, comedy of manners flourished in a particular period of England. एक पर्टिकुलर पीरियड में ये फ्लरिश हुई। ओके, कौन सा ये पीरियड है? ये बिल्कुल दोस्तों अनडाउटेडली रेस्टोरेशन पीरियड है। बिल्कुल ज्यादातर लोगों ने, जिन लोगों ने सी आंसर दिया है वो बिल्कुल सही है। स्मिता सिंह जी, मालती बिन जी, Priyanka Prajapati, Hema Sahu, Dinesh Kumar, Brijesh Upadhyay, C is the right answer. Okay, ये देख लीजिए, थोड़ा सा देख लीजिए। कॉमेडी ऑफ मैनर्स आज के बाद नहीं भूलेगा आपको, कभी नहीं भूलेगा। As we know the theatres in England वो close down during the, uh, uh, जब, uh, जाहिर सी बात है जब ये कॉमनवेल्थ पीरियड आया तो थिएटर्स क्लोज कर दिए गए थे। ओके, बाद में फिर से खोले गए theatres and dramatic activities restarted, dramatic activities शुरू हुई फिर से कॉमनवेल्थ पीरियड के बाद। Okay, but on the restoration of King Charles second, जब चार्ल्स सेकेंड आया फ्रांस से, ओके, जब चार्ल्स सेकेंड आया, वो चूँकि उसके मन में बहुत ही फ्रांस की कल्चर विद्यमान थी, Charles second brought with him low morals and high fashion of the French court and social life. वो फ्रांस की कल्चर लेके आया चार्ल्स सेकेंड अपने साथ। ओके, चार्ल्स फर्स्ट के जाने के बाद कॉमनवेल्थ पीरियड आता है। ओके, उसके बाद जब चार्ल्स सेकेंड आता है तो अपने साथ वो फ्रांस की संस्कृति ले आता है जिसे इंग्लैंड के लोग पसंद नहीं करते थे। ओके, तो इन्हीं पर जो कमेंट किया गया वो कॉमेडी ऑफ मैनर्स बनी। जो चार्ल्स सेकेंड फ्रांस की कल्चर लेके आया, जो फ्रांस का फैशन लेके आया, उसी पर जो कटाक्ष किया गया, उसी पर जो नाटक लिखे गए, वो कॉमेडी ऑफ मैनर्स कहलाते हैं। The low moral values and highly artificial and foppish social customs. Low moral values लेके आया था वो तो समाज में फैल रहे थे, बहुत ज्यादा आर्टिफिशियलिटी फैल रही थी। ओके, जो सामाजिक परंपराएँ हैं बहुत ही, अ, खराब रूप से प्रचलित हो रही थी, तो उन पर जो ड्रामा लिखा गया, फ्रांस से लाई गई संस्कृति पर कटाक्ष करते हुए जो ड्रामा लिखा गया वो कॉमेडी ऑफ मैनर्स कहलाया। The comedies which exhibited these social manners came to be known as the comedy of manners. जो ये सामाजिक तौर तरीके फ्रांस से आयातित किए गए थे चार्ल्स सेकंड द्वारा, उन पर जो कॉमेडी लिखी गई उसे कॉमेडी ऑफ मैनर्स कहा गया, उसी को रेस्टोरेशन कॉमेडी भी कहते हैं, कंफ्यूज नहीं होइएगा। The comedy of manners deals with the relations and intrigues of gentleman and ladies. जो संबंध है संभ्रांत खानदान के, बड़े लोगों के, जो सोफिस्टिकेटेड खानदान है, अरिस्टोक्रेटिक कुलीन वर्ग के जो जेंटलमैन हैं, जो लेडीज हैं, उनके आपस में संबंधों पर लिखी गई कॉमेडी ऑफ मैनर्स। जो उस समय का समाज था ये अरिस्टोकुलीन वर्ग का, उन पर लिखी गई। ओके, और एक कॉमिक इफेक्ट इन, अ, अ, पैदा करने की कोशिश की गई लिख के। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि कॉमेडी ऑफ मैनर्स कैसे आया चार्ल्स सेकंड के आगमन के साथ, जो फ्रांस की कल्चर संस्कृति आई और उस पर जो कटाक्ष किए गए, उस पर जो उस समय के कुलीन वर्ग जो कि उस संस्कृति को अपनाने लगा था, उस कुलीन वर्ग के बारे में जो चीजें लिखी गई वो कॉमेडी ऑफ मैनर्स कहलाई या रेस्टोरेशन कॉमेडी कहलाई। क्वेश्चन नंबर 18 पे आते हैं। The art of deciphering ancient writing, the art of deciphering ancient writing, inscription and manuscript is known as. वह कला जो कि प्राचीन लिखावट को डिसाइफर समझने के लिए या जो इंस्क्रिप्शन है उन्हें समझने के लिए, जो मैन्युस्क्रिप्ट हैं उन्हें, जो पांडुलिपियां उन्हें समझने के लिए जिस कला का हम प्रयोग करते हैं उसे क्या कहते हैं? Topography, orthography, palaeography, panegyric. Question number 18, the art of deciphering, decipher मतलब मतलब निकालना, ancient writing, inscription and manuscript is known as. जो एंशिएंट राइटिंग है, जो इंस्क्रिप्शन है, जो मैन्युस्क्रिप्ट है, उसका मतलब निकालने की कला जो है, जो विज्ञान है, उसे हम क्या बोलेंगे आप बताएँ। क्वेश्चन नंबर 18, ओके, जिन लोगों ने भी यहां पर सी आंसर दिया है वो बिल्कुल सही है, कोई डाउट नहीं है उसमें। C is the correct answer. Okay, C is the correct answer. बिल्कुल Mahjabeen Fatima ji, right information. Okay, palaeography is the correct answer. ध्यान में रखिएगा, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन और LITERARY TERM दोनों में पूछा जा सकता है। Palaeography, the art of deciphering ancient writing, inscription and manuscript is called palaeography. Question number 19, ये अच्छा क्वेश्चन है, इसको आप बताइए। Young people using unconventional dress, manners and behaviour. जो युवा लोग हैं वो अनकन्वेंशनल जो ड्रेस पहनते हैं, अनकन्वेंशनल जो मैनर, अ, अपनाते हैं, और जो अनकन्वेंशनल मतलब परंपरा से हट के, रूढ़ियों से हट के जो ड्रेस पहनते हैं, जो मैनर अपनाते हैं, जो बिहेवियर करते, व्यवहार करते हैं, ओके, एक सामाजिक रूप से प्रोटेस्ट करने के लिए, एक सामाजिक रूप से विरोध कर जताने के लिए, जो लकीर का फकीर चला आ रहा है उसका विरोध करने के लिए जो युवा लोग जो मैनर्स ड्रेस जो पहनते हैं, जो कि अनकन्वेंशनल हैं, परंपरा से हट के हैं, उसे क्या बोलेंगे?
Young people using unconventional dress, manners and behavior as a way of social protest is campus कहेंगे, बीटनिक कहेंगे, कैडेंस कहेंगे, बर्बेटा कहेंगे, क्या कहेंगे? ओके, यहां पर बी सही आंसर है। ओके, 19 का B, beatnik. Young people using unconventional dress, manners and behaviour as a way of social protest is beatnik. क्या कहा जाएगा? बीटनिक कहा जाएगा। ध्यान में रख लीजिएगा, फिर भी ना समझ में आया हो थोड़ा सा गूगल कर लीजिएगा एक बार, किसी से पूछने की जरूरत नहीं है। जब कोई कॉन्सेप्ट समझना हो तब टीचर की जरूरत होती है, इंफॉर्मेशन के लिए टीचर की कोई जरूरत नहीं है। A general truth which is drawn from experience and also a rule of conduct, a precept is known as. एक जनरल ट्रुथ है, सार्वभौम ट्रुथ जिसे कहते हैं, सामान्य सत्य, एक अनुभव से यह सत्य प्राप्त होता है, एक रूल ऑफ कंडक्ट भी है, एक प्रिसेप्ट भी है, किस नाम से जाना जाएगा? माइम, लैम्पून, मैक्सिम या सोलेसिज्म? हेलो शाइला राज जी। क्वेश्चन नंबर 20। ओके, जो लोग भी क्वेश्चन नंबर 20 का सी आंसर कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है। मैक्सिम को ही कहा जाता है। मैक्सिम क्या होती है? एक जनरल ट्रुथ होती है, पहली चीज ये ध्यान में रखिए। क्या है? एक जनरल ट्रुथ है जो अनुभव से आती है, रूल ऑफ कंडक्ट में होती है, एक रूल ऑफ कंडक्ट भी होता है। ओके, इसे मैक्सिम कहते हैं। C is the right answer. Okay, general truth which is drawn from, from experience and also rule of conduct, precept is known as maxim. ध्यान में रखिएगा दोस्तों। इसी के साथ आज के 20 क्वेश्चन आपके फिनिश होते हैं जो literary term figure of speech पे थे। जब तक ये term figure of speech finish नहीं हो जाता, हम कम से कम 20 क्वेश्चन तो आपके लिए लाएंगे, और वो 20 क्वेश्चन यकीन मानिए 200 क्वेश्चन के बराबर होंगे। मेरे 20 क्वेश्चन मैं लिटरली कह रहा हूं, चेक करके देख लीजिए, जो भी इसमें आप लोगों में सभी मैच्योर्ड इनफ है, देख लीजिए मेरे 20 क्वेश्चन 200 क्वेश्चन के बराबर होंगे। मैं जिस तरह ले आता हूं, the way I teach, okay, तो इसको देखते रहिए। और मैंने गिना दिया, चाहे वो आपके रोटलेज हो, एम एच अब्राहम हो, बी प्रसाद हो, अ, क्रिस बैल्डिक हो, सबसे इकट्ठा करके मैं अपना स्टडी मटेरियल बनाता हूं। एक ऑथर चाहे वो कोई भी हो आपके लिए पर्याप्त नहीं है। अगर आपको ये सजेशन दिया जाता है कि एक ऑथर आपके लिए पर्याप्त है, it is not good. Okay, thank you very much इतनी बड़ी संख्या में पार्टिसिपेट करने के लिए और, अ, हमसे जुड़ने के लिए, इतने कम समय में इतना सारा प्यार देने के लिए। ये आपका प्यार ही है। इतने समय में आपकी रिकॉग्निशन, जो आपने मुझे रिकॉग्निशन दी है इतने कम समय में, उसके लिए आपको कोटि कोटि बिल्कुल आभार।
मैं बिल्कुल, मेरे पास शब्द नहीं है, आप लोग बिना लाइक किए नहीं जाइएगा, लाइक कर दीजिएगा ताकि दिखे कि हाँ नहीं सरके में भी लाइक होता है। ओके, और सब्सक्राइब करवाइए ज्यादा से ज्यादा लोगों को ताकि इस बात का पर्याप्त प्रचार प्रसार हो। Thank you very much, thank you very much. Okay Preeti Awasthi ji, okay, thank you, thank you to all of you, good night. फिर मिलेंगे कल और इससे भी बेहतर literary terms, forms and movement के लिए। और हमारा दावा है, हमारी गारंटी है, हम जो पढ़ाएंगे इन मॉक ड्रिल से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ज्यादा दिन नहीं एग्जाम में सामने आएगा, क्योंकि मुझ में कॉन्फिडेंस है, मैं ये एग्जाम LT GRADE दे चुका हूं, TGT में दे चुका हूं, पहली बार में यूजीसी नेट मैंने क्वालिफाई किया, अपने से कभी आप अपनी प्रशंसा नहीं करता, इंग्लिश से पहली बार में मैंने क्वालिफाई किया। ये बात आपको इसलिए बतानी, याद दिलानी जरूरी हो जाती है ताकि आप अपने टीचर की वर्थ को समझें। Thank you very much, good night to all of you. Okay, thank you.